श्री हरिदास, घटा छटा नक्सिक उठे, सावर गौर बिलास, घन प्रवेटियो रसरीतिको, जैजै श्री हरिदास दोस्तों आपके यूटूब चैनल हरिदासी रसो पास नामे मैं मुके सुन्ज आपका स्वागत करता हूँ और जो आप लोग वीडियो देख रहे हैं उनसे निवेदान है कि आपने अगर हमारा चैनल सबिस्क्राइब ना किया हो तो इसे सबिस्क्राइब करें और बैल आइकन को जरूर दवाएं जिससे आने वाली वीडियो की सूचना आपको तुरंत मिल सकें साथ ही वीडियो के लिंक और लोगों को शेर करें ताकि लोग चर्चा से अधिक से हजिक जुर सकें आज का विशय है हमारा नित्य रसोपासना का क्या स्वरूप है तो उसी पर चर्चा करने के लिए रसे कचार्यों की वाणी का सहारा लेकर वागुरू जनों की चर्णों की रच का अश्रय लेकर आपके मद्दे में चर्चा लेकर आया हूं दोस्तो नित्य का मतलब होता है जो कल्वी था आज भी है और कल्वी रहेगा नित्य मतलब नवीन नवीन और सदयव रहने वाला वह नित्य है रस माने जो हमें रस मिले मतलब आनंद मिले वह रस कहलाता है और उपासना वह होती है जिसमें हम उसे पाने के लिए जो साधना करत एकिले प्रून के लिए कि वगाप्त करें द्वार्व स्टार्टाना कई अस्फिर्कार समझ सकते पर अगर हम सूख्षुन रूप से जानना चाहें से थोड़ा रसकों की वानी में जानना चाहें तो नित्य मतलब हमारे नित्य बिहारी नित्य बिहारी जो सदैब हैं, नित्य बिहारी बिहारिन जो नित्य लीला कर रहे हैं, नित्य लीला करते हैं जैसे सेवा कुंज में ठाकुर जी आज भी किशोजी जी के चरण दवाने आती हैं, और ये वास सदैब प्रमारित रही है कि निदिवन में आज भी महारास होता है, जो महाँ की लता पता हें वो सब गोपियों का रूप धारन करती है और रात्री में रास होता है और निदिवन में जो रंग महल है रंगीली महल प्रिया जो का शिंगार भवन महाँी ठाकूर जी आज भी उनका शिंगार करने आते हैं तो ये लीला है वह на जो नित्यी होती है द्रणवत tris harida do ट्ररे नित्य विहार तो स्वामी जी का तो बिहार ऐसा है कोभी तरे नेटरे को संपूर्स रष्टी भी नश्ट हो जाये वे जड्य कभी नश्ट नहीं हो सकता उसका एक सूखन फूर्प और विह आगे आपको चर्चा में सुनने को मिलेगा कैसा क्यों कहा अचा देवारी उन्हें नित्य अपास्नवा सवरूफ आता सबसे पहले यह मांसिक इस्तिती में नित्य चंतन करें क्योंकि कहा है मेरे नित्य किसो राजनमा भीरत एक प्राण दोईतनमा इनके मल मैथुन कछुनाई दिव्य देह भीरत मनमाही जो इसमें आकरी पंतिय दिव्य देह भीरत मनमाही ये मन का भिश है सबसे पहले इसमें मांसिक इस्तिति आती है मांसिक इस्तिति में हम प्रिया प इस इसमें थाकुर्जी महानता के साथ जो सहसर म सरलिकाशना और इसलिए स्वामिजी की रस अपासना और नित्य रस उपासना को सबसे सहज बताया गया है नित्य उपासना में प्रिया पीतम नित्य ब्रंदावन में निकुंजों में बनों में बिहार करते हैं और जो ये नित्य केली नित्य लीला करते हैं उससे रसिकों को जो रस प्राप्त होता है अचार्यों को जो रस प्राप्त हुआ, उस रस की उपासना, उस रस को प्राप्त करने के लिए हमारे द्वारा किया गया प्रियासी रस उपासना कहलाता है अर्थ कि हम प्रिया फीर्थम के नित्य विहार को जानने के लिए उसको प्राप्त करने के लिए जो भी साधन करते हैं भै नित्य उपासना कहलाती है और इस नित्य उपासना का सभसे मूल सरूख जो प्रेम ही धोजा है श्री ललिता महरानी चिंग कहा गया कि एक प्राण त्री देश, श्री प्रिया पीतम के निकुंजरस की उपासना में श्री ललिता महरानी भेह जो के बिना नित्य लीला कभी पूल नहीं हो सकी, प्रिया पीतम को नित्य लाड लडाना नित्य उन्हें नवी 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 पत गायन सुनाना नित्य उन्की लीलाओं का गायन करना सब अचाडरे सक्षी ललिता महराणी सेवा में आता है तो ललतारा महारानी नित्य सेवा में रहती हैं, अचार्यवाणियों ने बासंतों ने बताया, बाध्यन भी किया गया इसका, कि उन्होंने बड़ा सरल और भौती सुक्ष्म और विस्तार से बताया है, एक हरीदासी, जैसे हमसे कोई पूछे कि तुम कौन हो और क्या हो, तो ह हम क्या कहें, तो हमारे अचार्यों ने बताया है कि हमें उस इस्तिती में क्या कहना है, कि अचारज ललिता सखी, रसिक हमारी छाप, नित्य किसोर उपासना, जुगल मंत्र को जाप, वेद रसिकन की वानी, श्री ब्रंदावंधाम, इश्ट श्यामा महारानी, तो अचार्य चरेण या बताते हैं कि अचारज ललिता सकी, जो हमारी अचार्यों नित्य किसोर उपासना, जुगल मंत्र को जाप, हमारी जुगल उपासना, नित्य किसोर उपासना, जुगल मंत्र को जाप, वेद रसिकना, जुगल उपासना, जुगल मंत्र को जाप, वेद रसिकना, ज करते हैं निपते किषोर नित्य नवीम नित्य नवीन रूप में रहते हैं। शो नित्य जूगलमंत्र मन्त्र का जाप और वेदो सास्त्र रहा अचार्यों की वानि हैं। कि हमारे सन्तों की वाणी जिन्हों ने इ Sustain तरुख किया इस प्रेम अजर्क को हमें वाणियों के मादयम जिक माध्यूहें आज समझ के लिए और आज वाधने 地方 ने कर पार्थे तो उसी प्रयास्ते की हम पे समय नहीं है हर कोई किसी के पास बाणिया नहीं होती है तो स्वामी जी किरपा से जो भी वाणिया जो भी पद मिल रहे हैं उनको पढ़के और अचारे किरपा से समझ के और रस्कों से पूछ कर आप सभी के समख्ष चल्चा लाई जा कुन सा भरंदावन निद्यान्दावन निद्य भरंदावन निद्य भूराऊंवावन यहां निद्य ली षर्डावन यहां पर लिलाएंज हूं वह व्रंदावन धाम является धाम क्वेर श्री आम वह हमारी इश्ट हैं, इसी परीचे के साथ हम अपना परीचे किसी को भी अगर दें, तो यही परीचे दें कि अचारज ललता सकी रसिक हमारी छांग, नित्य किशोर उपासना जुगल मंत्र को जाप, वेदर सिकन की वाणी, श्री ब्रंदावन धाम इश्ट श्यामा महरानी, इसी परिचय के साथ हम अपनी उपासना को समझें, नित्य उपासना का स्वरूप, नित्य प्रिया पीतम का बिहार और उस रस को प्राक्त करने के लिए की गई साधना ही हमारी उपासना है, और इसकी सिद्धी जबी है, जो हमारे हिर्दय रूपी ब्रंदावन में प्रिया प कर दो कर दो हैं